आकाशवाणी से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं पूर्वा त्रिवेदी। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। राज्यपाल मंगुभाई पटेल ने कहा कि स्वस्थ पीढ़ी के लिए विवाह पूर्व जन्म कुंडली मिलान से ज्यादा जरूरी है सिकल सेल जेनेटिक काउंसलिंग कार्ड का मिलान। देश की सभी पैसा ग्राम पंचायतों में दो अक्टूबर से शुरू होगा सबकी योजना सबका विकास अभियान। पन्ना टाइगर रिजर्व सहित प्रदेश के सभी टाइगर रिजर्व कल से आम लोगों के लिए खुल जाएँगे और बांग्लादेश के साथ कानपुर में खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मैच को भारत ने बनाया रोमांचक। अब समाचार विस्तार से। राज्यपाल मंगुभाई पटेल ने कहा कि स्वस्थ पीढ़ी के लिए विवाह पूर्व जन्म कुंडली मिलान से ज्यादा जरूरी सिकल सेल जेनेटिक काउंसलिंग कार्ड का मिलान करना है, क्योंकि यदि सिकल सेल रोगी और वाहक आपस में विवाह करते हैं तो निश्चित ही उनकी संतान सिकल सेल रोग से ग्रसित होगी। राज्यपाल आज शासकीय कमला नेहरू कन्या महाविद्यालय के छात्रावास में आयोजित सिकल सेल एनीमिया स्क्रीनिंग शिविर को संबोधित कर रहे थे। जनजातीय कार्य मंत्री डॉक्टर विजय शाह ने बताया कि प्रदेश के प्रत्येक अनुसूचित जाति एवं जनजाति वर्ग के विद्यार्थियों के सभी छात्रावासों में एक नर्स हर महीने जाएगी और छात्रावासी बच्चों को रक्त की जाँच करेगी। भारत सरकार के सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन के तहत अब तक प्रदेश में बहत्तर लाख से अधिक लोगों की स्क्रीनिंग की जा चुकी है। स्कूल शिक्षा मंत्री उदय प्रताप सिंह ने बताया कि मध्य प्रदेश सरकार ने स्कूलों में कृषि से जुड़ी शिक्षा व्यवस्था के लिए एग्रीकल्चर स्कूल की योजना बनाई है। इस योजना से बच्चे खेती किसानी के बारे में शिक्षा हासिल कर इसे गर्व के साथ अपनाएँगे। स्कूल शिक्षा मंत्री आज भोपाल में केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय की स्टार्स परियोजना की दो दिवसीय नॉलेज शेयरिंग कार्यशाला को संबोधित कर रहे थे। कार्यशाला में मध्य प्रदेश सहित सत्रह प्रदेशों के शिक्षा सचिव, राज्य परियोजना संचालक और शिक्षा से जुड़े वरिष्ठ अधिकारी मौजूद रहे। उन्होंने बताया कि मध्य प्रदेश में अब दुर्गम स्कूलों में भी बच्चों तक टेक्नोलॉजी पहुँचाने के लिए आईसीटी लैब की स्थापना पर जोर दिया जा रहा है। स्कूल शिक्षा मंत्री ने बताया कि प्रदेश के स्कूलों में इस वर्ष बीस हजार शिक्षकों को उच्च पद का प्रभार ऑनलाइन काउंसलिंग के जरिए दिलाया गया। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI के नेतृत्व में केंद्र सरकार के तीसरे कार्यकाल के सौ दिन पूरे हो गए हैं। इस दौरान कई जन कल्याणकारी कदम उठाए गए हैं। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना महिलाओं और युवाओं के जीवन में एक सुखद बदलाव लेकर आई है। बुरहानपुर में प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत स्टार स्वरोजगार प्रशिक्षण केंद्र में ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं और युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने का प्रशिक्षण दिया जा रहा है। यहाँ प्रशिक्षक उषा उड़लकर ने बताया कि चटाई, झाड़ू, टोकरी, केले के रास्ते से उपयोगी वस्तुएँ बनाने का प्रशिक्षण प्रदान किया जा रहा है।
मेरा नाम उषा उदलकर है और हम लोग पीएम विश्वकर्मा के अंतर्गत मैं ट्रेनर हूँ और यहाँ पे अभी हम लोग झाड़ू तथा टोकरी, पर्स वगैरह बनाना सिखा रही हूँ मैं यहाँ पे। यहाँ आरसेटी के अंदर अभी पी विश्वकर्मा के अंदर ब्रूम मेकर के साथ में झाड़ू, टोकरी, पर्स, इसी का ट्रेड अभी ये वाला ट्रेड बास्केट मेकर का है। तो बास्केट मेकर में हम बास्केट से लेके तो सभी चीज़ें बनाना फाइबर से लेके तो अदर चीज़ें भी हम लोग सिखा रहे हैं।
देश की सभी पैसा ग्राम पंचायतों में दो अक्टूबर से सबकी योजना सबका विकास अभियान प्रारंभ किया जाएगा। इस अभियान में पैसा ग्राम पंचायतों को विकास के लिए अपनी जरूरतों के मुताबिक योजना बनाने के लिए प्रोत्साहित किया जाएगा। नईदिल्ली में बीते दिनों पैसा एक्ट पर हुए राष्ट्रीय सम्मेलन में यह जानकारी दी गई। राष्ट्रीय सम्मेलन में दस पैसा राज्यों के पांच सौ से अधिक प्रतिभागियों ने भाग लिया। मध्यप्रदेश के बीस जिलों के अठासी विकासखंडों की पांच हजार एक सौ तैंतीस ग्राम पंचायतों के अधीन ग्यारह हजार पांच सौ छियानवे ग्राम पैसा क्षेत्र में आते हैं। अलीराजपुर, झाबुआ, मंडला, बड़वानी, अनूपपुर एवं डिंडौरी पूर्ण पैसा जिलों में रूप में चिन्हित है, जबकि बालाघाट, बैतूल, बुरहानपुर, छिंदवाड़ा, धार, खंडवा, नर्मदापुरम, खरगोन, सिवनी, शहडोल, श्योपुर, सीधी, उमरिया एवं रतलाम आंशिक पैसा जिले हैं। समाचारों में वक्त है अब एक छोटे से अंतराल का। ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, एक्स प्लेटफॉर्म और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot in पर अथवा news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं। ब्रेक के बाद समाचारों में फिर एक बार आपका स्वागत है। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस के अवसर पर प्रदेश भर में कल समस्त आयुष्मान आरोग्य मंदिर, सिविल अस्पताल, सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र एवं जिला चिकित्सालय स्तर पर वृद्धजनों के लिए विशेष स्वास्थ्य शिविरों का आयोजन किया जाएगा। इन शिविरों में साठ वर्ष से अधिक आयु के सभी वृद्धजनों का स्वास्थ्य परीक्षण, उपचार एवं परामर्श प्रदान किया जाएगा। असंचारी रोगों के लिए स्क्रीनिंग एवं उपचार की सेवाएँ भी उपलब्ध होंगी। शिविर में आभा कार्ड एवं पात्र व्यक्तियों के आयुष्मान कार्ड भी बनाए जाएँगे। अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस हर साल एक अक्टूबर को मनाया जाता है, जिसका उद्देश्य वृद्धजनों की स्वास्थ्य कल्याण और अधिकारों के प्रति जागरूकता बढ़ाना है। प्रदेश के सभी टाइगर रिजर्व कल से आम लोगों के लिए खुल जाएँगे। पन्ना टाइगर रिजर्व भी कल एक अक्टूबर से पर्यटकों के लिए खोल दिया जाएगा। पर्यटकों के लिए सफारी तीस जून को बंद हो गई थी। पन्ना टाइगर रिजर्व की फील्ड डायरेक्टर अंजना सुचिता तिर्की ने आकाशवाणी को बताया कि अब तीन माह बाद एक अक्टूबर को फिर से सफारी शुरू हो जाएगी।
मध्य प्रदेश में जितने भी टाइगर रिजर्व हैं वहां जो उनका कोर क्षेत्र है वो एक अक्टूबर से पर्यटकों के लिए खोला जाएगा। दस नवंबर तक हमारे पूरे टिकट बुक हो चुके हैं तो इस बार भी हम लोग अनुमान लगा रहे हैं कि हमारा जो पर्यटन सीजन है वो काफी अच्छा रहेगा।
बैतूल जिले में आज दोपहर को भूकंप के झटके महसूस किए गए। भूकंप की तीव्रता चार दशमलव दो मापी गई है। भूकंप से लोग घबराकर अपने घरों से बाहर निकल आए। इस घटना में अब तक कोई जनहानि की खबर नहीं है। भारत और बांग्लादेश के बीच कानपुर में खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मैच के चौथे दिन भारत ने ड्रॉ होते मैच को जीत की ओर मोड़ने का प्रयास किया। बांग्लादेश चौथे दिन का खेल खत्म होने तक दूसरी पारी में दो विकेट खोकर 26 रन बनाकर संघर्ष कर रहा है। अब भारत से 26 रन पीछे है। भारत के लिए दोनों विकेट रविचंद्रन अश्विन ने लिए। इसके पहले टीम INDIA ने आज पहली पारी चौंतीस दशमलव चार ओवर में दो सौ पिचासी रन के स्कोर पर घोषित कर दी। बांग्लादेश ने पहली पारी में 233 रन बनाए थे। कानपुर में बारिश के कारण दूसरे और तीसरे दिन का खेल नहीं हो सका था। अब कुछ समाचार संक्षेप में। भोपाल के शासकीय जयप्रकाश जिला चिकित्सालय में सर्टिफिकेट इन कम्युनिटी हेल्थ कार्यक्रम सत्र जुलाई दिसंबर के तहत स्वच्छता पखवाड़े का आयोजन किया गया। बड़वानी में जिला एवं सत्र न्यायालय में स्वच्छ ही स्वच्छता ही सेवा अभियान के तहत जिला न्यायालय परिसर में न्यायाधीशगणों, अधिवक्ताओं तथा कर्मचारियों ने साफ सफाई की। सीहोर जिले के नर्मदा घाटों में दो अक्टूबर को भूतनी अमावस्या पर सफाई और सुरक्षा की विशेष व्यवस्था की जाएगी। नीमच में महिला एवं बाल विकास मंत्री निर्मला भूरिया ने आज एक कार्यक्रम में नमो ड्रोन दीदी योजना के तहत ड्रोन पायलट दीदियों को 10 लाख की लागत का नवीन ड्रोन प्रदान किया। ग्वालियर में डिजिटल पुस्तकालय की बारीकियां सीखने के उद्देश्य से बुंदेलखंड विश्वविद्यालय झांसी के पुस्तकालय विज्ञान विभाग के 40 विद्यार्थियों ने आज महाराजबाड़ा स्थित सेंट्रल लाइब्रेरी का भ्रमण किया। अशोकनगर में आज कलेक्टर सुभाष कुमार द्विवेदी द्वारा आईसेक्ट प्रधानमंत्री कौशल केंद्र में पीएम विश्वकर्मा केंद्र तथा एनपीएसएस पीएम विश्वकर्मा केंद्र का शुभारंभ फीता काटकर किया गया। शिवपुरी में राष्ट्रीय वृद्धजन स्वास्थ्य एवं देखभाल कार्यक्रम के तहत कल जिला चिकित्सालय के सेंट्रल हॉल में स्वास्थ्य शिविर का आयोजन किया जाएगा। देवास में वयस्क बीसीजी टीकाकरण कार्यक्रम के तहत आज महाअभियान आयोजित किया गया। इसी के साथ साथ ग्रामीण क्षेत्र के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, सिविल अस्पताल और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में भी टीके लगाए गए। खंडवा में नगर निगम की टीम ने गोलीबार क्षेत्र में घर घर जाकर होम कंपोस्ट की प्रक्रिया, उसके फायदे और पर्यावरण पर इसके सकारात्मक प्रभावों के बारे में लोगों को जानकारी दी। शहडोल जिले में युवा व महिला उद्यमियों को अवसर देने तथा स्थानीय स्तर पर निर्मित उत्पादों को उचित मूल्य एवं बाजार मुहैया कराने पंद्रह व सोलह अक्टूबर को दो दिवसीय संभाग स्तरीय बायर सेलर मीट का आयोजन किया जाएगा और गुना में पीएम जनजातीय उन्नत ग्राम अभियान के संबंध में आवश्यक तैयारी करने के निर्देश दिए गए। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।